Hello and welcome friends, Microsoft Excel 365 सीखने की इस सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो है Microsoft Excel 365 की। तो मोबाइल पर ही यूज़ कर रहा हूं मैं, आप चाहे तो इसे अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप में भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आइए आपको बताता हूं कि इसको कैसे यूज़ करना है। यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट का रोल नंबर लिखा हुआ है, नेम ऑफ स्टूडेंट है और इंग्लिश सब्जेक्ट के कुछ मार्क्स दिए गए हैं। अब ये स्टूडेंट अलग-अलग टेस्ट में अलग-अलग मार्क्स इन्होंने गेन किए हैं। जैसे कि राम है तो एक बार टेस्ट हुआ तो इनको 47 मार्क्स मिला, ठीक है। फिर यहाँ पर नीचे देख सकते हैं ये यहाँ पर फिर टेस्ट हुआ है तो राम को मिले हैं 77 मार्क्स। फिर यहाँ पर देखेंगे तो फिर इनको 88 मार्क्स मिले हैं। इसी तरीके से फिर यहाँ पर देखेंगे तो 22 मार्क्स मिले हैं। तो इस तरीके का बड़ा डेटा हमारे पास है और हम ये चाहते हैं कि हम जब चाहे तब राम का मार्क्स निकाल लें, किसी भी स्टूडेंट का मार्क्स निकालना हो हम फिल्टर करके निकाल लें। तो यहाँ पर फिल्टर फंक्शन आपको मिल जाता है Microsoft Excel 365 में, जो कि आपको नहीं मिलेगा जनरल वर्जन्स में। यानी कि अगर आप 2019, 2016 या अदर वर्जन्स में इसको तलाश करने की कोशिश करेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। तो चलिए आइए इसको समझते हैं कि कैसे यूज़ करेंगे। सबसे पहले यहाँ लिखा हुआ है नेम ऑफ स्टूडेंट, ठीक है। रोल नंबर को मैं अवॉइड कर रहा हूँ, रोल नंबर को हम नहीं ले रहे हैं, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पर इज इक्वल टू लगाना है। तो ये इज इक्वल टू लगाया, यहाँ पे अप्लाई करते हैं फिल्टर फॉर्मूला। तो ये अप्लाई किया मैंने फिल्टर, आप देख सकते हैं यहाँ पर कह रहा है एरे। एरे हमारा क्या है, एरे हमारा ये है, हेडिंग हम पहले ही ले चुके हैं तो हेडिंग हमें नहीं लेना है, ठीक है। तो पूरा का पूरा ये हिस्सा सेलेक्ट कर लीजिए, ये डेटा सेलेक्ट कर लीजिए, ना एक भी कम ना एक भी ज़्यादा, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है इंक्लूड, इंक्लूड किसको करना है तो क्लिक करिए इंक्लूड पर और आ जाइए, ये नाम ही इंक्लूड करने हैं, टाइटल छोड़ करके पूरा नाम आप इंक्लूड करेंगे, ठीक है। तो ये पूरा नाम हमने इंक्लूड किया और फिर यहाँ लिखा हुआ है इफ एम्प्टी, तो घबराइए मत, यहाँ पर आपको अभी नहीं आना है, यहाँ पर आइए इसको हटा दीजिए, ठीक है। इसको हटा दिया। फिर यहाँ पे लगाइए इक्वल्स टू, इक्वल्स टू लगाया। हमें क्या चाहिए, हमें राम का पूरा डेटा चाहिए, हम चाहते हैं कि राम का पूरा फिल्टर करके हमें मिल जाए। तो राम को सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया और प्रेस किया एंटर। जैसे ही मैंने एंटर प्रेस किया तो आप यहाँ पे देखेंगे कि राम का पूरा डिटेल आ जाएगा। ये डबल ब्रैकेट लग गया है, ये देखिए एंटर प्रेस करते ही राम का पूरा डिटेल आ गया। यहाँ पे देख सकते हैं राम का पहले 63 था, फिर 77 था, फिर 88 था, फिर 22 हो गया, ठीक है। एक बार चेक करते हैं, क्रॉस चेक करते हैं। यहाँ पे 63 आपको दिख रहा है, इसको मैं एक डिफरेंट कलर से हाईलाइट भी करता हूँ अभी। यहाँ पे देखिए ये राम का 63 मार्क्स है, ओके। तो इसको मैं एक हाईलाइट कर देता हूँ डिफरेंट कलर से, तो यहाँ पर ये कलर सही रहेगा मेरे हिसाब से। टेक्स्ट का कलर चेंज कर देते हैं यहाँ से, ये टेक्स्ट का कलर मैं वाइट कर देता हूँ, वाइट, वाइट बेटर है। यहाँ से ये हो गया टेक्स्ट का कलर वाइट। तो अभी आपको राम का टोटल दिखाई दे रहा है। फिर यहाँ पर देखिए नीचे आइए तो यहाँ पर देखेंगे फिर यहाँ पर राम है, ठीक है। तो इसको भी हाईलाइट कर दिया जाए, ठीक है। इसको इस बार येलो कलर से ही हाईलाइट कर देता हूँ। फिर यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर भी राम का मार्क्स है, ठीक है। तो इसको भी हाईलाइट कर देता हूँ। और फिर नीचे आइए, और तो कहीं नहीं है, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखिए ये यहाँ पर भी राम का मार्क्स दिया हुआ है, तो इसको भी मैं हाईलाइट कर देता हूँ। तो ये भी हाईलाइट कर दिया, तो ये येलो कलर से हाईलाइट कर दिया। लास्ट में 22 है, यहाँ पर देखेंगे लास्ट में 22 आया हुआ है। अगर क्या होता है यहाँ पर हम नाम चेंज करते हैं तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर आए और नाम यहाँ पे हम चेंज करने जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ श्याम। तो श्याम का कितनी बार इन्होंने एग्जाम दिया और कितनी बार इनको मार्क्स मिले और कितने कितने मिले, ये पूरा फिल्टर करके ये दे देगा। तो जैसे ही मैंने श्याम लिखा तो यहाँ पे देख सकते हैं एक ही बार इन्होंने एग्जाम दिया है और इंग्लिश में एक नंबर पाए हैं। तो ये देखिए यहाँ पर श्याम का मार्क्स है और यहाँ पे इनका टोटल भी दिखा रहा है कि कितना मार्क्स इन्होंने गेन किया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वन मार्क्स मिले हैं। इसी तरीके से नाम यहाँ पे चेंज करता हूँ जैसे ही मैं, ये देखिए यहाँ पे श्याम को हटा दिया और फिर यहाँ कुछ और लिख देते हैं, लाइक, अ, मैं लिख देता हूँ Hina, H double E N A, ठीक है। और जैसे ही हिना लिखा मैंने तो यहाँ पे according to the data result change हो गया। दो बार एग्जाम दिया, एक बार 77 और एक बार 22। तो इसी तरीके से आप फिल्टर फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं। I hope के बात समझ में आई होगी कि एंड्रॉयड मोबाइल में इस तरीके से हम कैसे यूज़ कर सकते हैं फिल्टर फार्मूला। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती हो ऑफिस 365 की तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.